हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में जो बात करने जा रहे हैं, STOCK MARKET के PSYCHOLOGY के ऊपर बात करने जा रहे हैं और ये टॉपिक स्पेशली रिटेल ट्रेडर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं, जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, वो आपके PSYCHOLOGY के साथ प्ले करते हैं, वो आपके फियर के साथ प्ले करते हैं, एंजाइटी के साथ प्ले करते हैं, इमोशंस के साथ प्ले करते हैं और इन सब के साथ प्ले करके वो क्या करते हैं, वो प्रॉफिट बनाते हैं। कोई भी मार्केट सिचुएशन में जो आपका नेचुरल market psychology होगा, जो आपका नेचुरल बिहेवियर होगा रिएक्ट करने को, उनको पहले से पता रहता है और उसके बेसिस पे वो क्या करते हैं, वो अपना ट्रैप बिछाते हैं, जाल बिछाते हैं और रिटेल ट्रेडर उस जाल में फंस जाते हैं। इसलिए जो मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर होते हैं, लगभग 90 टू 95% रिटेल ट्रेडर होते हैं, वो नुकसान में जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि market psychology को वो समझ नहीं पाते हैं। इसलिए अगर आप रिटेल ट्रेडर हैं तो यहाँ पे आपको market psychology को समझना होगा। अगर आप STOCK MARKET में लंबे समय तक बने रहना चाहते हैं और आप जो बड़े ट्रेडर्स हैं उनसे कम्पीट करना चाहते हैं तो आपको market psychology समझना पड़ेगा। और जो नेचुरल market psychology होता है, जो नेचुरल बिहेवियर रहता है, उससे हट के आपको थोड़ा सा रिएक्ट करना रहता है, क्योंकि जो नेचुरल बिहेवियर रहता है लोगों का वो सबको पता रहता है और उससे थोड़ा सा हट के रिएक्ट करेंगे तभी आप STOCK MARKET में टिके रह सकते हैं, तभी आप STOCK MARKET से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में market psychology के ऊपर डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहले market psychology क्या होता है? यहाँ पे जो भी क्राउड होता है, स्पेशली हम STOCK MARKET की बात करें, STOCK MARKET में जो भी क्राउड होता है, क्राउड क्या होता है, हमेशा रॉन्ग होता है। क्यों रॉन्ग होता है? क्योंकि जो क्राउड का PSYCHOLOGY होता है, जो सेंटिमेंट होता है, जो इमोशंस होता है, वो जो नेचुरल बिहेवियर होता है उसके साथ वो बह जाते हैं। और जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं उनको पता रहता है कि जो रिटेल ट्रेडर है वो कैसे रिएक्ट करेंगे इस मार्केट सिचुएशन में, उनका स्टॉप लॉस कहाँ पे रहेगा, टारगेट कहाँ पे रहेगा। क्या करते हैं, वो प्राइस को थोड़ा सा नीचे साइड की तरफ लाते हैं और आपका स्टॉप लॉस हिट करवा देते हैं। एज ए रिजल्ट क्या होता है, आप यहाँ पे नुकसान में रहते हैं। और जो मैक्सिमम रिटेल ट्रेडर होते हैं वो नुकसान में क्यों रहते हैं, उसके पीछे कुछ और फैक्टर है, ग्रीड, लालच। जैसे ही आपके मन में ग्रीड आया, लालच आया, यानी कोई स्टॉक्स कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा, आप सोच रहे हैं कि उसमें हम बाई करके प्रॉफिट बना लें, लेकिन आप उसके वैल्यूएशंस को जज नहीं करते हैं, प्राइस क्या है उसको जज नहीं करते हैं, फंडामेंटली स्ट्रांग है या नहीं है, टेक्निकली गुड है या नहीं, उन सबको जज किए बिना लालच में आ जाते हैं और आप बाई करते हैं। जनरली यहाँ पे क्या होता है, लोग पेनी स्टॉक्स को देख के लालच में आ जाते हैं। 5 रुपये का स्टॉक्स है वो 10 रुपये जल्दी हो जाएगा, लेकिन जो 1000 रुपये का स्टॉक्स है उसको 2000 जाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसलिए वो क्या करते हैं, 5 रुपये वाले स्टॉक्स में जाते हैं। क्यों? लालच के कारण। लेकिन वो फंडामेंटली टेक्निकली वो सारा कुछ देखते नहीं है, लालच के कारण जाते हैं, एज ए रिजल्ट वो नुकसान में रहते हैं। दूसरा क्या आता है, फियर फियर का परफेक्ट एग्जांपल हमारे सामने कोविड के टाइम पे। कोविड के टाइम पे बहुत बड़े बड़े स्टॉक्स आपको लोअर वैल्यूएशंस पे अवेलेबल थे। मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूँगा, टाटा मोटर्स, रिलायंस, ये सारे अभी जिस प्राइस पे है लगभग वन फोर्थ वैल्यूएशन पे अवेलेबल थे, यानी उन सब का जितना क्वार्टरली रेवेन्यू है, क्वार्टरली सेल्स है, उससे कम मार्केट कैप उन लोगों का पहुंच गया था। किस लिए? फियर के कारण, और लोग फियर के कारण वहां पे बाई नहीं कर रहे थे। तो आपको ये भी देखना होगा कब आपको डरना है, कब नहीं डरना। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने ऑपरेटर्स के गेम के बारे में बात किया था और टीवी 18 के ऊपर बात किया था। टीवी 18 का प्राइस आपका था 40 करीब और वो ऑल द वे 40 से 80 के लेवल तक गया था लास्ट थ्री मंथ्स में, और वहाँ पे कुछ भी फंडामेंटल चेंज नहीं हुआ था। तो उस समय क्या करना, उस समय हम उस स्टॉक से डरना है क्योंकि वो आपका अनएक्सपेक्टेड मूव दिखाया, ना ही फंडामेंटल उतना कुछ चेंज हुआ है, ना ही कुछ ऐसा कुछ हुआ है कि वो आपका 100% का रिटर्न दिखा दे, वो भी थ्री टू फोर मंथ्स में। तो उस टाइम पे हमें उस स्टॉक से डरना है। तो कब डरना है और कब नहीं डरना वो भी आपको समझना चाहिए। जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है, जो आपका दिग्गज कंपनी है, उन सब में नहीं डरना है। बाकी जो छोटे मोटे स्टॉक्स है, अगर वो विदाउट किसी रीजन के ऊपर जा रहे हैं तो वहाँ पे हमें डरना है। एंग्जाइटी और एक्साइटमेंट को भी कंट्रोल करना है। इसका एग्जाम्पल आप येस बैंक से समझ सकते हैं। बहुत सारे लोग येस बैंक में एक्साइटमेंट कारण, क्योंकि प्राइस आपका ऊपर जा रहा था, आपका 300 से 900 रुपये तक प्राइस पहुंच जा रहा था, तो वहां पे एक्साइटमेंट एंजाइटी कारण लोग खुद को रोक नहीं पा रहे थे और उसमें एंट्री कर रहे थे। एज ए रिजल्ट सबसे ज़्यादा रिटेल ट्रेडर को कोई स्टॉक्स नुकसान दिया है तो वो है आपका येस बैंक। और उस टाइम पे क्या होता था, रेगुलरली न्यूज आ रहा था उसके मैनेजमेंट को लेके कि मैनेजमेंट में कुछ गड़बड़ है, गड़बड़ है, लेकिन उसके बावजूद भी प्राइस ऊपर जा रहा था और लोग वहां पे एंट्री कर रहे थे। एज ए रिजल्ट वहां पे ट्रैप होते जा रहे थे। और उसके बाद फोमो क्या होता, फियर ऑफ मिसिंग आउट। बहुत सारे जो पेनी स्टॉक्स होते हैं वो कंटिन्यूसली आपका अपसाइड की तरफ भागते रहते हैं और वहाँ पे क्या होता है, लोगों को फियर ऑफ मिसिंग आउट हो जाता है। मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूँगा। किसी पार्टिकुलर स्टॉक का वैल्यू अभी नाइन हंड्रेड रुपीज़, आप चाहते हैं कि थोड़ा सा भी नीचे आ जाए, हमें 890 पे मिल जाए, यहाँ पे हम एंट्री कर लेंगे। लेकिन क्या होता है, 900 से 1000 चला गया, आप वेट करें। अब आप सोच रहे हैं कि ये एटलीस्ट 900 या 950 पे भी आ जाए, यहाँ पे हम बाई कर लेंगे। लेकिन क्या हुआ, वापस से नीचे नहीं आया, वापस से ग्यारह सौ बारह सौ चला गया। अब आप सोच रहे हैं हमने यहाँ पे तो अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया, अगर हम यहाँ पे बाई नहीं करेंगे तो हम और ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। एज ए रिजल्ट आप 1200 1300 पे जाके उस स्टॉक को बाई करते हैं। क्यों? फियर ऑफ मिसिंग आउट कारण। और स्टॉक्स ऑलरेडी अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिखा दिया, अब क्या, अब वो आपको प्रॉफिट बुकिंग जोन आ गया। जैसे आप वहां पे एंट्री लेते हो स्टॉक्स गिरना स्टार्ट हो जाता है। यही रीजन है कि बहुत सारे स्टॉक्स में जब आप एंट्री लेते होंगे स्टॉक्स नीचे गिरने लगता है और जब आप सेल करते हो तो प्राइस आपका ऊपर जाने लगता है, क्योंकि आपने सेल पोजीशंस या बाय पोजीशंस किसके बेसिस बनाए, फियर ऑफ मिसिंग आउट, यानी अगर हम बाय नहीं करेंगे या सेल नहीं करेंगे तो हम अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे, उसके कारण से बनाए। तो यहाँ पे आपको अपने लेवल पे बैठे रहना। अगर एक स्टॉक्स नहीं आता, हमारे पास दस हज़ार स्टॉक्स है, स्टॉक्स की कमी नहीं है, हमें स्टॉक्स के पीछे नहीं भागना, हमें लेवल पकड़ के बैठे रहना, सारा कुछ एनालिसिस करके, और हमारे पास आएगा तो हम पोजीशंस लेंगे, नहीं तो पोजीशंस नहीं लेंगे।
ये सारा आपको market psychology बना के देता है। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूँगा कि market psychology कैसे प्ले करता है। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि रेगुलरली मुझे कॉल आते रहते हैं कि सर मैं 1 लाख का नुकसान हो गया, किसी का 2 लाख, किसी का 50,000, 10,000 का, इस तरह का रेगुलर बेसिस पे लॉस हो गया, उन सब का फ़ोन आते रहता है। लॉस क्यों होता है? यही चार रीजन है जिसके कारण से अल्टीमेटली वो क्या जाते हैं, लॉस में जाते हैं। वो ना ही एनालिसिस करते हैं, चाहे टेक्निकल हो या फंडामेंटल हो, कोई भी एनालिसिस नहीं करते। दोनों एनालिसिस का अलग अलग इंपॉर्टेंस है, लेकिन आप विदाउट एनालिसिस सिर्फ इन 4-5 रीजन के कारण से मार्केट में एंट्री करोगे तो आपको क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ लॉस ही होगा। आप किसी और का पैसा बना रहे होंगे, खुद का पैसा आप यहाँ पे नहीं बना रहे होंगे। इसलिए आपको इस 5 चीज़ से बचना है और इस 5 चीज़ को कंट्रोल करना, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि इन सब 5 चीज़ को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। चलिए यहाँ पे हम इन सबको थोड़ा बहुत एक दो स्टॉक्स के लाइव एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और सबसे पहले यहाँ पे हम इंडस टावर लिमिटेड के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ, देखिए एक टाइम पे प्राइस इसका लगभग आपका 285 से 290 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था। डेट देख सकते हैं दिसंबर 2021 में। अब क्या हुआ, इसके बाद प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया। ऑल द वे प्राइस आपका कहाँ तक आ गया था, 180 के लेवल तक आ गया था, यानी ऑल द वे प्राइस इसका गिरा था लगभग 100 पॉइंट, यानी 35% के करीब इसका प्राइस गिरा था। तो यहाँ पे प्राइस इसका क्यों गिरा है, क्या कुछ फंडामेंटल चेंज हुआ? सबसे पहले हम इसके फंडामेंटल को देखना चाहेंगे कि फंडामेंटली ये अच्छी कंपनी है या नहीं है। अब हम इंडस टावर के इनकम स्टेटमेंट को देखना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे टोटल रेवेन्यू की बात करें तो टोटल रेवेन्यू देख सकते हैं कंटिन्यूअसली काफ़ी अच्छे पेस के साथ ग्रो कर रहा है। सिर्फ ग्रो नहीं कर रहा, पेस भी काफ़ी अच्छा बेहतरीन ग्रोथ देखने को मिल रहा है। ईबीटा की बात करें तो ईबीटा भी काफ़ी अच्छे रेट के साथ ग्रो कर रहा है। आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें, नेट इनकम की बात करें, दोनों काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है, बेहतरीन तरीके से ग्रो कर रहा है और ग्रोथ का जो रेट है वो काफ़ी तेज है। स्पेशली एफ वाई ट्वेंटी टू इसके लिए काफ़ी शानदार रहा, अभी तक का बेहतरीन फाइनेंशियल ईयर रहा एफ वाई ट्वेंटी टू। लेकिन इसके बावजूद भी स्टॉक्स का जो प्राइस है वो गिरा है लास्ट 5 मंथ में, यानी आपका जनवरी 2022 से लेके मई 2022 तक स्टॉक का प्राइस 35% गिरा है। इंडस टावर जो है वो आपका किस चीज़ की कंपनी है? ये आपका टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है जो कि आपको ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड करता है, वायरलेस सर्विस प्रोवाइड करता है। और इसके अपने फील्ड में जो मार्केट शेयर था 5 साल पहले इसका था 72% के करीब, और अभी मार्केट शेयर इंक्रीज होके हो गया लगभग 90% करीब, यानी मार्केट शेयर भी लास्ट 5 ईयर में अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है। और अगर हम इसके इनकम स्टेटमेंट या फिर रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो इस सेक्टर का जो भी रेवेन्यू ग्रोथ है उससे तेजी से ये रेवेन्यू ग्रोथ दिखा रहा है। मतलब फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है जिसका मार्केट शेयर भी बहुत ज़्यादा है, यानी आपका अपने फील्ड में एकदम लीडरशिप मेंटेन किए हुए, वो भी अच्छा खासा लीडरशिप मेंटेन किए हुए है। तो वापस से अब हम इसके चार्ट पे आना चाहेंगे। ये आपका इंडस टावर का डेली चार्ट है, इसके ऊपर हमने डिस्कस किया था। प्राइस इसका ऑल द वे आपका 100 पॉइंट और लगभग 35% का गिरावट दिखा है। क्यों गिरावट दिखा है? क्योंकि यहाँ पे मार्केट में क्या है, मार्केट में फियर है। फियर के पीछे रीजन क्या? फियर के पीछे सबसे बड़ा रीजन है वो है आपका इन्फ्लेशन का, और इन्फ्लेशन इधर जल्दी कंट्रोल होने वाला नहीं दिख रहा है, इसलिए मार्केट में फियर है। अगर आप किसी रूम में हैं और वहां पे आपको डर लग रहा है तो आप क्या करोगे? उस रूम में बने रहोगे या फिर उसी रूम में रहना पसंद करोगे या फिर वहां से भागोगे, वहां से निकलना पसंद करोगे? जहां पे भी आपको डर लगता है उस जगह से आप भागते हो। तो लोग मार्केट में बने हुए थे, मार्केट में अब क्या हो गया, मार्केट में फियर आ गया। तो क्या करेंगे लोग? मार्केट से एग्जिट करना चाहेंगे, लोग मार्केट से निकलना चाहेंगे, चाहे वो फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी हो या फिर वीक कंपनी हो, निकलना चाहेंगे। स्ट्रांग कंपनी में थोड़ा कम लोग निकलते हैं, लेकिन जो वीक कंपनी होता है वो ज़्यादा पिटता है, लेकिन पिटता स्ट्रांग कंपनी भी है। तो कंपनी के फाइनेंशियल्स में, वैल्यूएशंस में, टेक्निकल्स में कुछ खराबी नहीं है, लेकिन मार्केट में फियर है, वो फियर इन्फ्लेशन कारण है। एज ए रिजल्ट क्या हो रहा, आरबीआई और फेड अपना इंटरेस्ट रेट हाइक कर रहा, वो भी मार्केट के सेंटिमेंट को निगेटिव साइड की तरफ ले जा रहा। तो ओवरऑल मार्केट का सेंटिमेंट ही निगेटिव हुआ है, इसके कारण से ये स्टॉक्स ने लगभग आपका 35% का गिरावट दिखाया है। और इसका ग्रोथ सेंटिमेंट बहुत बढ़िया, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में 5G का जब रोल आउट होगा और उसका सही मायने में इस्तेमाल होगा तो ये स्टॉक्स आपको अच्छा खासा ग्रोथ करता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि market psychology कैसे प्ले कर रहा है। स्टॉक्स का फ्यूचर शानदार है, क्योंकि जब 5G का रोल आउट होगा तो ये स्टॉक्स आपको और ज़्यादा तेजी से ग्रो करता हुआ दिखेगा। लेकिन जब मार्केट का सेंटिमेंट खराब हुआ है तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स भी पिटा है। यहाँ पे मैं एक और एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूँगा, आप यहाँ पे टीसीएस का एग्जाम्पल ले सकते हैं। देख सकते हैं टीसीएस अभी आपका किस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, अभी आपका 3280 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। इसका जो मैनेजमेंट है उसने बायबैक अनाउंस किया था। बायबैक किस रेट पे अनाउंस किया था? बायबैक अनाउंस किया था 4500 पे, यानी यहाँ से ऑल द वे आपका लगभग 1200 पॉइंट ऊपर, 35% के करीब ऊपर कंपनी ने बायबैक किया था। जब बायबैक किया था तो प्राइस ऊपर था, लेकिन अभी नीचे था। अगर जिस प्राइस पे कंपनी बायबैक करता है, मैनेजमेंट के नज़र में वो कंपनी का रियल वैल्यूएशन है, मतलब कंपनी का जो रियल वैल्यूएशन वो 4500 करीब है, लेकिन अभी वो इससे बहुत नीचे ट्रेड कर रहा है। और जिस भी लेवल पे कंपनी बायबैक करता है वो रिकॉर्ड है कि एक साल में प्राइस आपका वहां तक आता ही आता है। यानी सबको पता है कि अल्टीमेटली टीसीएस कहां तक जाएगा, 4500 तक जाएगा। लेकिन अभी यहाँ पे लोग बाई करने को तैयार नहीं है। क्यों बाई करने को तैयार नहीं है? क्योंकि यहाँ पे जो मार्केट का सेंटिमेंट है, जो मार्केट का साइकोलॉजी है, वो निगेटिव में है। सबसे पहले ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट निगेटिव है। दूसरा, जो आईटी सेक्टर है उसका भी जो सेंटीमेंट है, जो market psychology है, वो भी थोड़ा सा खराब हुआ है। यानी मार्केट सेंटीमेंट, market psychology खराब हुआ, ऐसी बात नहीं है कि टीसीएस का कंपनी बंद होने जा रहा है, ये बर्बाद हो जाएगा, ये आपका 1000, 1500, 500 पे आ जाएगा, ऐसी बात नहीं है। वापस ये 4500 पे जाएगा, आप लिख के ले लो, नेक्स्ट 12 मंथ में देख लेना, ये वापस से आपको 4500 पे जाता हुआ दिखेगा। लेकिन अभी लोग बाई नहीं करेंगे। क्यों बाई नहीं करेंगे? क्योंकि आईटी सेक्टर और ओवरऑल मार्केट का जो सेंटीमेंट है, जो साइकोलॉजी है, वो निगेटिव है। अभी लोगों के मन में क्या है कि यहाँ पे सेल करके बाहर निकलो। लोग वैसे स्टॉक्स को प्रेफर करना चाहते हैं जो कि जल्दी से अपसाइड मूव दिखाए, जल्दी से प्रॉफिट बना के दे। लेकिन ये आपका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है। इंडिया की अगर हम बात करें तो नंबर 2 कंपनी है आफ्टर रिलायंस। इसके बावजूद भी लोग इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहते क्योंकि market psychology उनको अलाउ नहीं करता। वो इस साइकोलॉजी से नहीं आते हैं कि इस स्टॉक्स में हम इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हैं। इसलिए लोग यहाँ पे इससे दूर रहना चाहते हैं। इतना ज़्यादा चीपर प्राइस पे अवेलेबल है, उसके बाद भी इसको बाई नहीं किया जा रहा। तो यहाँ पे हमने फंडामेंटल को चेक कर लिया। अब हम टेक्निकल्स के ऊपर आते हैं और यहाँ पे हम निफ्टी के डेली चार्ट पे आना चाहेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल बन गया, प्राइस आपका यहाँ से ऊपर गया, फिर आपका ऑल द वे इसी करीब आ गया। और जैसे इसके करीब आता है, इसके नीचे क्या है, इसके नीचे सेलर्स उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है। इस प्राइस पे आते ही सेलर्स अपना दम तोड़ देते हैं। क्यों दम तोड़ देते हैं? क्योंकि उनका सेंटिमेंट है, उनका साइकोलॉजी है कि इसके नीचे जाने के चांसेस कम दिख रहे हैं। वहीं इस लेवल के करीब आने के बाद यहाँ पे बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और यहाँ पे हमें बाइंग देखने को मिलता है। और एज ए रिजल्ट ये लेवल आपका क्या बन गया, ये लेवल आपका सपोर्ट लेवल बन गया। क्यों सपोर्ट लेवल बना है? क्योंकि जो बायर्स का सेंटिमेंट है, बायर्स का साइकोलॉजी है कि इस प्राइस पे आने के बाद यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है। इसलिए ये टेक्निकल फैक्टर के कारण से यहाँ पे साइकोलॉजी बन गया और देख सकते हैं प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर गया। अब हो सकता है कि प्राइस आपका यहाँ से नीचे भी आ जाए, कभी आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो स्ट्रिक्ट एसएल के साथ ट्रेड कीजिए और यहाँ पे आप अपॉर्चुनिटी को मिस भी नहीं कर सकते। कई बार मार्केट यहाँ से ऊपर गया और आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं, तो ये अपॉर्चुनिटी आपको मिस नहीं करना है। यहाँ पे ट्रैप आपके लिए बिछाया जा सकता है, लेकिन उस ट्रैप से आप बच सकते हैं स्ट्रिक्ट एसएल यूज करके। तो आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस यूज करना है। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो market psychology उसमें फियर एक बड़ा फैक्टर है। फियर को आप कब प्ले करना है, कब इसका फायदा उठाना है, वो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अभी यहाँ पे हम किसके चार्ट पे आ गए, टाटा मोटर्स के यहाँ पे हम कुछ डेटा को देख रहे हैं। अभी इसका मार्केट कैप लगभग आपको एक लाख चालीस करोड़ करीब दिख रहा होगा, लेकिन जब कोविड के टाइम था तो इसका प्राइस आ गया था सिक्सटी रुपीज़ का भी, और अभी इसका प्राइस आपका लगभग चार सौ बीस रुपये करीब ट्रेड कर रहा है। यानी यहाँ से लगभग प्राइस आपका बहुत नीचे चला गया था और इसका मार्केट कैप कहाँ तक आ गया था, मार्केट कैप आ गया था लगभग पच्चीस हजार करोड़ के करीब। यानी जितना इसका क्वार्टरली सेल्स होता उससे कम इसका मार्केट कैप आ गया था। ऐसी तो बात नहीं थी कि टाटा मोटर्स वहां से बर्बाद हो जाता, कंपनी बंद हो जाता। क्वार्टरली सेल्स से नीचे मार्केट कैप, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कंपनी कितना ज्यादा गिर गया था।
तो यहाँ पे क्या था, फियर था, लोगों के मन में डर था, लोगों को पता नहीं था कि आगे क्या होगा नहीं होगा, लेकिन सबको पता था कि सारा कंपनी बाउंस बैक करेगा। टाइम लग सकता है छः महीने, साल भर, दो साल, लेकिन सारा कंपनी बाउंस बैक करेगा। तो उस टाइम पे क्या कर सकते थे, उस टाइम पे आप इस फियर को प्ले कर सकते थे, यहाँ पे आप बाई कर सकते थे। ऑल द प्राइस आपका सिक्सटी एटी करीब आया और उसके बाद अपसाइड की तरफ जा रहा था, तो आप किसी भी लेवल पे उस टाइम पे बाई कर सकते थे। कब फियर करना कब फियर नहीं करना, उस टाइम पे फियर से आप फायदा उठा सकते थे। इन द सेम वे सबका हाल यही हुआ था। आईसीआईसीआई बैंक अभी इसका मार्केट कैप लगभग आपका 5 लाख करोड़ करीब है, लेकिन मार्केट कैप उस टाइम पे लगभग इसका 1.5 लाख करोड़ के करीब आ गया था। बहुत कम प्राइस इसका आ गया था और ये कंपनी भी बाउंस बैक करता, सबको उम्मीद था, और ये कंपनी भी बाउंस बैक करके प्राइस अभी आपको कहाँ वहां पे देख सकते हैं। सिमिलरली रिलायंस का भी यही हाल था। अभी रिलायंस का आप 17 लाख के करोड़ के करीब मार्केट कैप है, उस टाइम पे इसका मार्केट कैप लगभग आ गया था 5 लाख करोड़ के करीब। क्यों? मार्केट में फियर था, इस फियर को आप प्ले कर सकते हो। तो अगर आप बिगनर्स हो तो आप कैसे इन सब के बेसिस पे काम कर सकते हो। अब यहाँ पे हम कंक्लूजन पे आते हैं, कैसे इन सब से ओवरकम कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना रिसर्च वर्क करना होगा और रिसर्च वर्क करने के साथ साथ आपको सबसे पहले पेपर ट्रेडिंग करना है। पेपर ट्रेडिंग करने के बाद क्या होगा, आपको कॉन्फिडेंस आएगा। बहुत सारे market psychology, मार्केट बिहेवियर को आप समझेंगे, उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा और वो कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा काम आएगा। उसके बाद अपना एक ट्रेडिंग प्लान या फिर ट्रेडिंग डिसिप्लिन डेवलप कीजिए, अपना एक सिस्टमैटिक ट्रेडिंग प्लान डेवलप कीजिए और उसके बेसिस पे काम कीजिए। उस प्लान से आपको बाहर नहीं जाना और वो प्लान सही है नहीं है उसको आप पेपर ट्रेडिंग में टेस्ट कर सकते हैं अच्छे खासे टाइम में। और रिस्क मैनेजमेंट पे फोकस कीजिए। सबसे पहले आप फोकस कीजिए कि हमें यहाँ पे लॉस कितना हो रहा, प्रॉफिट आपको नहीं देखना, लॉस को मिनिमाइज करना है। जैसे ही आप लॉस को मिनिमाइज करेंगे, लॉस के बाद क्या बचता है, प्रॉफिट बचता है। तो इस तरीके से आप market psychology का फायदा उठा सकते हैं और जो लोगों का नेचुरल बिहेवियर रहता है उससे थोड़ा सा हट के रिएक्ट करने की कोशिश कीजिए। तो इस तरीके से आप market psychology से ओवरकम करके STOCK MARKET से प्रॉफिट बना सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आपको समझना पड़ेगा। अगर आप STOCK MARKET में लंबे समय तक बने रहना चाहते हैं तो ये चीज़ आपको आना चाहिए। और market psychology को आप रीड कैसे कर सकते हैं, वहां पे आप कुछ इंडिकेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप यहाँ पे वॉल्यूम को चेक कर सकते हैं, वॉल्यूम के साथ साथ आप ऑन बैलेंस वॉल्यूम भी चेक कर सकते हैं। फिर एक्युमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन फेज कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। वो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। साथ ही साथ ओपन इंटरेस्ट भी आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ये चार इंडिकेटर्स आप बोल सकते हैं या फिर चार फैक्टर है जिसके बेसिस पे आप मार्केट के साइकोलॉजी को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके बेसिस पे आप प्ले करके आप भी प्रॉफिट बना सकते हैं एज ए प्रो ट्रेडर की तरह। ये सब चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखना पड़ेगा। और मैंने आपको काफ़ी क्रूशियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जिससे आप STOCK MARKET में लंबे समय तक बने रह सकते हैं और रेगुलर बेसिस पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।